नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी का स्वागत है। अब केवल एक दिन बाकी है, रुक जाना नहीं परीक्षा पेपर 2023 class 10th विषय हिंदी। आज 15 जो मतलब आज 14 तारीख है और 15 जून को आपका पेपर रहेगा हिंदी का, पहला पेपर हिंदी का रहेगा। और जिन विद्यार्थियों के सप्ली आई थी हिंदी में, अब वो सभी क्या होंगे, पास होंगे। स्टूडेंट्स, लास्ट दिन बचा है, पढ़ जाइए बस इतना जितना मैं आप लोगों को यहाँ बताने वाला हूँ। और अगर जो जो मैं आपको यहाँ पर पढ़ाने वाला हूँ पेपर में, 1 से लेकर 23 तक बताऊँगा। और साथ ही साथ मैं ये बताने वाला हूँ आप लोगों को कि स्टूडेंट्स आप, अ, बस इतना ध्यान रखिएगा कि क्वेश्चन एक भी आपको छोड़कर नहीं आना है, सभी क्वेश्चनों को सोल्व करना है। बहुत अच्छा पेपर जाएगा और कम नंबर आपके मेन एग्जाम में आए थे, अब वो कम नंबर नहीं आएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं अब बिना देर किए हम, क्योंकि समय आप लोगों के पास भी नहीं है, एक दिन बचा है, आप पढ़ लीजिए जितना मैं आपको बताता हूँ। स्टूडेंट्स, जितने भी दोस्त हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और अगला पेपर आपने किसका भरा था, अगला फॉर्म किसका डाला है, उसका नाम भी बताइएगा, ताकि उसके लिए भी हम वीडियो लेकर आ सकें। और आप जब पेपर देकर आएंगे तो आपके कितने नंबर आ रहे हैं, आप कमेंट करके बताना, पूरा पेपर का सोल्यूशन भी मैं आपको करवाऊंगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर कर दें अपने सभी दोस्तों को। तो जल्दी से पेपर पर नज़र डाल लीजिएगा। सूर सागर के रचनाकार कौन है, तो यहाँ पर सूरदास राइट आंसर हो जाएगा। प्रवंचना का शाब्दिक अर्थ हो जाएगा, अ, धोखा। अगला क्वेश्चन है, करुण रस का स्थायी भाव हो जाएगा शोक। और शहर के मुख्य चौराहे पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा लगवा दी गई थी प्रशासनिक अधिकारी द्वारा। और दशानन में समास है तो बहुव्रीहि समास। भोलानाथ का असल नाम तारकेश्वरनाथ। जोड़ी मिलाना है, चलिए जोड़ी मिला देते हैं। संस्कृति, भदंत आनंद कौसल्यायन, कन्यादान, ऋतुराज, मैं क्यों लिखता हूँ, अज्ञेय, अधिक बोलने वाला वाचाल, प्रत्येक चरण में 16 मात्रा चौपाई छंद, नाच न जाने आंगन टेढ़ा लोकोक्ति, है ना। थोड़ा जल्दी कर रहा हूँ ताकि आप सभी को कम समय में ज़्यादा प्रोवाइड किया जाए, दिलाया जाए। अंक, अंक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यदि आप एक अंक से भी रह गए तो फिर वापस आपको फॉर्म भरना पड़ेगा। तो स्टूडेंट्स आपको वो नौबत नहीं आने देना है। सूरदास वल्लभाचार्य जी के शिष्य थे सत्य। मूरत मनोहर मधु, अ, मूरत मधुर मनोहर देखी पंक्ति में यमक अलंकार है, असत्य। भगवान शाक्य मुनि अपना धर्म उपदेश प्राकृत भाषा में देते थे, सत्य। न्याय के अनुसार आचरण करने वाला न्यायशीलता, बिल्कुल सत्य। मृदंग एक तरह का वाद्य यंत्र है, सत्य। एलिजाबेथ द्वितीय जापान की रानी थी, गलत।
आगे देखिएगा, दुख है ना चांद खिला शरद रात आने पर, लेखक स्वयं प्रकाश जी का जन्म इंदौर में। फादर कामिल बुल्के की जन्मभूमि बेल्जियम। लेखिका मन्नू भंडारी का जन्म बहनपुरा। सोलह छतों वाला घर कमलेश्वर। समास छह प्रकार के, सोटा छंद में चार चरण होते हैं। आगे भी अगर आप बात करेंगे एक शब्द उत्तर, भगवान शंकर का धनुष किसने तोड़ा? आप सभी को पता है, राम ने। और कवि के अनुसार किस ऋतु की आभा अट नहीं रही? तो फागुन। आप बसंत लिख लीजिए, बसंत। और उपमा अलंकार के कितने अंग होते हैं? तो इसका चार हो जाएगा। खूब लड़ी मर्दानी वीर रस है इसमें। और जो शब्द सबसे कम और आ, समझ में आते हैं और जिनका उपयोग बहुत ज़्यादा होता है, सभ्यता और संस्कृति, है ना, लिख लीजिएगा। और इसमें जापान के हिरोशिमा में कौन सा बम गिराया गया? तो इसमें आप लिखोगे अणुबम। क्या लिखोगे? अणुबम। और अब चला जाए किस प्रकार का वाक्य है, आ, वाक्य है, वाक्य का यहाँ पर पूछा है तो यहाँ पर सरल वाक्य हो जाए, सॉरी विधानवाचक हो जाएगा। सरल मान के चलिए, सरल वाक्य पूछा है, वाच्य नहीं पूछा है। बाकी यहाँ पर छः से लेकर आपको मैं बता रहा हूँ तेईस तक पूरा क्वेश्चन पेपर है, ये देख सकते हैं आप स्क्रीन पर। इन क्वेश्चनों को पढ़ लीजिएगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो आपको होने वाले कल के पेपर में देखने को मिलेंगे। शाम को इंतज़ार कीजिएगा, एक और पेपर आने वाला है, उसका भी इंतज़ार करिएगा सभी। इस पेपर को पूरा लगा लो, उसके बाद में एक पेपर और मैं शाम को आपको प्रोवाइड करवाऊंगा पेपर से पहले, ठीक है। तो आप बहुत अच्छा आपकी तैयारी हो जाएगी और बहुत अच्छे स्कोर आप करके आओगे। शेयर कर दो सभी को, वीडियो को लाइक कर दो और आपको शाम को वीडियो मिल सके इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बटन को ऑल पर कर लो। धन्यवाद, thanks for watching.